अगर आप इफेक्टिव स्टडी करना चाहते हैं, ध्यान सुनिएगा प्लीज, कैसी स्टडी? इफेक्टिव। इफेक्टिव स्टडी अगर आप करना चाहते हैं तो आपको रिवीजन जरूर करनी है डेली बेसिस पर, ठीक है, हाँ है ना। और एक बच्चा लास्ट में ये बोलता है कि चैप्टर खत्म होने के बाद में सर अब आप रिवीजन करवा दो, जबकि रिवीजन जो है वो डेली बेसिस पे आपको करनी है। पहला लेक्चर आपने रिवाइज किया होगा, आपको आधा घंटा लगा होगा, फिर अगले दिन आप जब दूसरा, मतलब जब आपने एक कंबाइंड रिवीजन किया होगा तो आपको पंद्रह मिनट लगी होगी। अब आपको सिर्फ ये देखना है कि पहले लेक्चर में क्या बताया, दूसरे में सर ने आइडेंटिटी बताई, ये आइडेंटिटी होती है, ऐसे ऐसे फैक्टराइजेशन होता है, हमें ध्यान रखना है। तो that will hardly take five minutes. तो रिवीजन जितनी आप करोगे उतना ही इसका टाइम जो है वो लेस होता जाएगा, इसका टाइम रिवीजन का डिक्रीज होता जाएगा। समझ गए? जरूर करते रहिएगा प्लीज। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सारा काम करते रहो, ठीक है, और अपना नाम अपने आप हो जाएगा, ठीक है। आप सिर्फ काम करते रहो, आपका नाम अपने आप बन जाएगा, आपकी रैंक बहुत अच्छी आ जाएगी। बिल्कुल सही, रिवीजन is your responsibility, बहुत बढ़िया। और ये बहुत अच्छी बात है, कुछ लोग बोल रहे हैं सर हमने शॉर्ट नोट्स बना ली, जैसे आइडेंटिटीज वाली चीज बताई, वो सारी की सारी एक पेज पे सर हमने शॉर्ट में सारी लिख ली, सारी एक साथ लिख ली, ठीक है, हाँ है ना। तो शॉर्ट नोट्स हमारे ऐसे तैयार हो रहे हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है, बढ़िया बात है। शॉर्ट नोट्स बनाते रहो, उससे पता चलता है कि हमने ये ये पढ़ लिया है। और मैथमेटिक्स की अगर रिवीजन की बात करूं तो आपको क्वेश्चंस भी खुद सॉल्व करके देखने हैं। एक चीज और ऐड ऑन कर देना, कुछ लोग कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर कुछ नहीं कर रहे हैं तो प्लीज घर पे जाकर मैथ्स के क्वेश्चन एक बार दोबारा अटेम्प्ट कीजिए प्लीज। आप होमवर्क वाले तो करने ही करने हैं, क्लासरूम एग्जाम्पल जो है, जो आपको लगे कि हाँ यार इसमें मैं अटका था, मुझे नहीं समझ में आया था, वापस से एक बार उसको अटेम्प्ट कीजिए प्लीज, क्लैरिटी ऑफ थॉट्स आएगी।